कॉंग्रिस महा सचेव प्रियंका गांधी वाडरा लगातार यूपी सरकार पर हमलावर रहती हैं उन्होंने एक बार फिर उत्तरप्रदेश की योगी सरकार पर निशाना साधा है इस बार प्रियंका ने बिजली करमचारियों के मुद्दे को उठाया प्रियंका गांधी ने ट्वीट करते हुए कहा कि उत्तरप्रदेश में बिजली विभा के करमचारियों की जिंदगी भर की कमाई बीजेपी सरकार में डिएच एफल में निवेश करके फसादी जुनाव के दौरान मुझे तमाम सरकारी करमचारियों ने मिलकर नई पैंशन स्क्रीम को लेकर अपनी चिंता बताय थी आज उनके शक चायत साबित हो रहे हैं कॉंग्रेस महासचेव प्रियंका गांधी वाडरा ने कहा गुनेगार कौन जिस वक्ति ने इमानदारी से अपनी जिंदगी भर की कमाई आपके हाथों में भरोसर से डाली उसके लिए आपका क्या जवाब है और कितने मिभागों के करमचारियों की गाड़ी कमाई ऐसी 231 करोड रुपे को गलत तरीके से डी एच एफल में निवेश किया था निवेश किया गया पैसा लगभग 45,000 से ज़्यादा बिजली करमचारियों के भविश ने दिगा था फिलहाल मुख्यमंतरी योगिया दिनात ने इस मामले के जांच CBI को सौंदी है पूरी पूरी पूर्ट यूपिटाग्ड़